तो शिक्षा नहीं है, लेकिन शिक्षा भी यहाँ बहुत बढ़िया है। ज़रूरत है कि लोगों को पता हो कि कहाँ क्या सुविधाएँ हैं, तभी लोग अवेल कर पाएंगे। पहले आप दिल्ली की बात कर लें, दिल्ली की ऐसा कोई भी इंस्टीट्यूशन नहीं है जहाँ बिहारी नहीं है। bihar लोग वहाँ बिहारी जो है पढ़ाते भी हैं, बिजनेस में भी हैं, एवरीवेयर आपको मिल जाएंगे बिहारी। बिल्कुल सबको ध्यान देने की ज़रूरत है। सब सिर्फ सरकार को आप कह के हम पल्ला झाड़ नहीं सकते, हम सबका भी दायित्व है कि अपने समाज के लिए, अपने राष्ट्र के लिए, अपने स्टेट के लिए हमको भी कहना चाहिए, करना चाहिए।
जी नमस्कार, आप देख रहे हैं Eknews24, मैं वेद सिंह। जैसा कि आप सभी को पता है कि bihar, bihar एक ऐसा राज्य है जिसे बाहर के लोग किस दृष्टि से देखते हैं, क्योंकि जब bihar के लोग अगर पलायन करके अगर बाहर जाते हैं तो वहाँ पे बिहारियों के साथ मतलब दुर्व्यवहार किया जाता है कहीं ना कहीं अभी भी और दूसरे राज्य में। कहीं ना कहीं bihar का नाम अभी भी अगर बाहर में अगर लिया जाता है तो लोग थोड़ा सा दूसरे भाव से देखते हैं। तो इन्हीं सब तमाम मुद्दों पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं इनरवेल क्लब पाटलिपुत्रा की प्रेसिडेंट प्रीति कश्यप जी। जी मैम, पहले तो आपका स्वागत है।
Thank you बेजी।
मैम, जैसे कि क्या है कि अभी भी अगर देखा जाए तो bihar से अगर कोई भी आदमी अगर बाहर जाते हैं तो एक बिहारी नाम से जो बाहर के लोग हैं थोड़ा मतलब अजीब तरह से उस पर ट्रीट करते हैं, ऐसा क्यों?
नहीं, बाहर में जो आइडिया है आप पूछ रहे हैं तो बताना चाहेंगे आपको हम कि इमेज बना है एक bihar के बारे में, तो bihar में आपको बताना होगा कि अच्छी चीज़ें हैं जिसको भी आप देखिए, और जितने भी आईएएस निकलते हैं पूरी दुनिया जानती है कि सारे बिहारी होते हैं, ऑलमोस्ट सब बिहारी होते हैं। हम तो यही कहेंगे कि bihar में बहुत कुछ है ऐसा जो आप बातचीत कर सकते हैं, देख सकते हैं। हाँ, लोगों का जो मानसिकता है, लोग ये कहते हैं कि उनके पास एडिकेट्स नहीं है, तो शिक्षा नहीं है, लेकिन शिक्षा भी यहाँ बहुत बढ़िया है। ज़रूरत है कि लोगों को पता हो कि कहाँ क्या सुविधाएं हैं, तभी लोग अवेल कर पाएंगे।
लेकिन मैम, कहीं ना कहीं ऐसा भी देखा जाता है कि कोई आदमी अगर bihar में कुछ ज़्यादा एडुकेटेड हो जाते हैं, जो बाहर जाते हैं कुछ काम करने के लिए या फिर कुछ अच्छे पोजीशन पे रहते हैं, वो लोग खुद बाहर में जाकर bihar के बारे में अगर कोई उनसे कुछ बोलता है तो ये लोग भी bihar के बड़ाई की जगह थोड़ा सा बुराई ही करते हैं, ऐसा भी देखा जाता है मैम।
नहीं, हमारी समाज से तो ऐसा नहीं है, क्योंकि जो बाहर जाता है अपने ग्रोथ के लिए जाता है, अपने विकास के लिए जाता है वो, कि ठीक है यहाँ जो मेरा इनकम है इनकम बढ़े, तो मतलब पहला मोटिव यही होता है। तो उसमें bihar की बुराई नहीं होती है, बल्कि जहाँ वो जाते कहते देखो बिहारी में टैलेंट तो है, मेधा तो है, और जहाँ भी जाते हैं वो एक्सेल करते हैं। ऐसा नहीं है बिहारी। पहले आप दिल्ली की बात कर लें, दिल्ली की ऐसा कोई भी इंस्टीट्यूशन नहीं है जहाँ बिहारी नहीं है। bihar लोग वहाँ बिहारी जो है पढ़ाते भी हैं, बिजनेस में भी हैं, एवरीवेयर आपको मिल जाएंगे बिहारी।
लेकिन मैम अगर ये तो हो गई मतलब काम की, मतलब जो यहाँ से बाहर जाते हैं काम करने, लेकिन जो अगर एक तरह से देखा जाए तो बिहार में कलाकार, बिहार को एक कला का राज्य कहा जाता था, यहाँ पे बहुत बड़े-बड़े कलाकार यहाँ से निकले हैं, लेकिन अभी भी देखा जाता है जो कला के क्षेत्र में जो भी मतलब स्टूडेंट है उन्हों उन्हों उन मतलब उन लोगों का कहना है कि बिहार में कुछ ऐसा फैसिलिटीज़ उन्हें नहीं मिल पाता है, इसलिए वो लोग मुंबई जाते हैं एक्टर बनने के लिए। इसके बारे में क्या कहना
हम लोग तो यही कहेंगे मुंबई तो एक ख्वाबगाह है हर बच्चों का, कि वो जाना चाहते हैं इसलिए जाते हैं। बिहार में सुविधाएँ हैं, लेकिन नहीं जानकारी होने की वजह से बच्चे अवेल नहीं कर पाते हैं।
मतलब बिहार में जैसे कि अगर देखा जाए तो पटना का ही मैं बात करूँ तो यहाँ पे प्रेमचंद रंगशाला है या फिर कालिदास रंगशाला है, जहाँ पे थिएटर सिखाए जाते हैं बच्चों को। लेकिन उसके बावजूद यहाँ पे अगर देखा जाए, मैं एक दिन वहाँ भी गया था, वहाँ का देखा तो लेकिन उस तरह से वहाँ पे कंडीशन जो है बनने के लिए इंस्टीट्यूशंस वहाँ बन चुकी है, लेकिन उसका जो रख रखाव है उस पर सरकार को ध्यान नहीं। इस पर क्या कहना चाहेंगे?
आप ये कह सकते हैं कि उस तरह से मेंटेन नहीं है। अगर हम कंपेयर करते हैं दूसरे स्टेट से, तब दूसरे स्टेट से कंपेयर करते हैं तो हो सकता है कि सुविधाओं का उतनी नहीं होंगी, ये हम मान सकते हैं।
तो जैसे कि अभी सरकार को और भी इस ये सब चीज़ को लेके थोड़ी सी ध्यान देने की ज़रूरत है या नहीं?
बिल्कुल, सबको ध्यान देने की ज़रूरत है। सब सिर्फ सरकार को आप कह के हम पल्ला झाड़ नहीं सकते, हम सबका भी दायित्व है कि अपने समाज के लिए, अपने राष्ट्र के लिए, अपने स्टेट के लिए हमको भी कहना चाहिए, करना चाहिए।
तभी बिहार का मतलब नाम उज्जवल होगा।
जी जी बिल्कुल। Thank you बेजे।
जी जी, तो जैसा कि अभी आपने सुना, प्रीति कश्यप जी का कहना था कि जो बिहार के लोग हैं, बिहार में कला के क्षेत्र में देखा जाए या फिर जॉब के क्षेत्र में देखा जाए, जो लोग यहाँ से बाहर जाते हैं तो वो बिहार का जो नाम है उसको उज्जवल करने का कोशिश करें, ना कि बिगाड़ने का। क्योंकि कहीं ना कहीं अभी बिहार में बहुत सारी चीज़ें ऐसी है, लोग बहुत ऐसा कहा करते हैं कि बिहार में बहुत कमी है, संस्थाएँ नहीं है कि मतलब कुछ आगे आदमी पढ़कर या सीखकर आगे बढ़ सके, लेकिन उनको भी थोड़ा जागरूक होना पड़ेगा क्योंकि बिहार में ऐसी फैसिलिटीज़ हैं, बस उनकी जानकारी में नहीं है, जिसके कारण वो लोग वहाँ तक पहुँच नहीं पाते हैं। तो और भी ऐसे खबरें देखते रहने के लिए आप देखते रहे Eknews24. मैं वेद सिंह, सहयोगी पिंटू के साथ, पटना।